प्रिय विद्यार्थियों नमस्कार, education school परिवार में आपका स्वागत है। हम Delhi Police Constable के प्रीवियस पेपर सोल्व कर रहे थे। आज हम 14 दिसंबर 2020 मॉर्निंग शिफ्ट के क्वेश्चन सोल्व करेंगे। क्वेश्चन नंबर वन, तीन ऐसी संख्याएं हैं कि यदि उनमें से किन्हीं भी दो संख्याओं के औसत को तीसरी संख्या में जोड़ा जाता है तो योगफल एक सौ बयासी, दो सौ तीस और दो सौ बयालीस प्राप्त होते हैं। दी गई तीनों संख्याओं का औसत क्या है? वे तीन संख्याएं हैं, संख्याएं मान ली हमने ए बी सी, वे किन्हीं दो संख्याओं का औसत तीसरी में जोड़ा जाता है तो योग क्या प्राप्त होता है? एक सौ बयासी, दो सौ तीस और दो सौ बयालीस। दो का औसत, इन ए और बी का औसत निकाल दो, क्या आ जाएगा? ए प्लस बी बटा दो, और तीसरी संख्या में जोड़ा जाता है, तीसरी क्या है? सी। ठीक है, एक कंडीशन ये बनेगी। दूसरी क्या बनेगी? बी और सी का औसत निकाल दो और इसमें ए जोड़ दो। तीसरी कंडीशन क्या हो सकती है? ए और सी का औसत निकाल दो और बी इसमें जोड़ दो। तो योग बता रखा है क्या क्या प्राप्त होते हैं। वे मान लो एक सौ बयासी, दो सौ तीस और दो सौ बयालीस ये योग प्राप्त होते हैं। तो हम क्या करेंगे, इन तीनों कंडीशन को जोड़ देंगे और तीनों के इनके योगफल को भी जोड़ देंगे। ठीक है, योगफल क्या है? देखो एक सौ बयासी, दो सौ तीस और दो सौ बयालीस, तीनों को जोड़ दो और इन तीनों कंडीशन को भी जोड़ दो। ठीक है, क्या आ जाएगा? चार पाँच छः, छः सौ चौवन। अब देखो इसमें क्या क्या शामिल है। इसमें ए बटा दो यानी ए का आधा और ए का आधा यहाँ पे शामिल है, जोड़ेंगे तो क्या बन जाएगा? ए, और ए की यहाँ पे है ए, तो क्या हो जाएगा? दो ए। इसी तरह बी है, देखो बी बटा दो, बी बटा दो और एक बी है, क्या हो जाएगा? दो बी। और इसी तरह सी है तो क्या हो जाएगा? तीन दो सी, दो ए दो बी दो सी, इसमें जोड़ते हैं जब, और ये जोड़ा छः सौ चौवन। अब दो इसमें कॉमन ले लेंगे तो क्या आ जाएगा? ए बी सी का योग आ जाएगा। दो से इसको भाग दे देंगे छः सौ चौवन को, दो से कैंसिल कर दो, कितना आएगा? तीन सौ सत्ताईस। ए बी सी का योग, तीनों संख्याओं का योग तीन सौ सत्ताईस है। क्या पूछा? औसत पूछा है, तीन से भाग कर दो औसत के लिए, कितना आ जाएगा? एक सौ नौ। एक सौ नौ हमारा आंसर हो जाएगा। ठीक है, option C. Question number two simplification का है। देखो कैसे सोल्व करेंगे इसको। भाई हर शिफ्ट में पूछा गया है सिंप्लीफिकेशन का क्वेश्चन और इसी फॉर्मेट में पूछा गया है सभी में, बार भी दे रखा था, ऑफ भी दे रखा है। ठीक है, तो आपकी प्रैक्टिस अच्छी हो गई होगी। तो देखो कैसे सोल्व करते हैं इसको। सबसे पहले ब्रैकेट, ब्रैकेट में क्या है देखो, दो बटा तीन गुणा में बार हटाएंगे। बार कैसे हटाते हैं देखो, एक अंक के ऊपर बार है तो कैसे हटाएंगे, संख्या क्या है इकतालीस, इकतालीस में से वो संख्या घटा दो जिस पर बार नहीं है, चार के ऊपर बार नहीं है तो क्या जाएगा सैंतीस, चार घटा देंगे तो इकतालीस में से, बटा में जितने अंकों पर बार है उसके बदले में नौ और दशमलव के बाद जितने अंकों पर बार नहीं है उसके बदले में शून्य, सैंतीस बटा में नब्बे। फिर देखो इसका हटाएंगे तो दोनों अंकों पे बार है तो सैंतीस बटा निन्यानवे, भाग का साइन है बीच में, पलट जाएगा गुणा में और संख्या हो जाएगी सैंतीस बटा सैंतीस बटा निन्यानवे है तो निन्यानवे बटा सैंतीस, संख्या भी पलट जाएगी अगली। ठीक है, तो इसको हल करो सबसे पहले। सैंतीस से सैंतीस कैंसिल हो जाएगा, नौ से ग्यारह बार में और नौ से दस बार में। ठीक है, तो ब्रैकेट के अंदर क्या बचेगा, ग्यारह गुणा दो बाईस और बटा में तीन गुणा दस। ठीक है, गुणा का साइन कोई दिक्कत नहीं, इस साइड प्लस का है। ब्रैकेट खोलेंगे तो बाहर साइन क्या है, भाग का। इस साइड देखो पहले क्या है लोग, अब ब्रैकेट के बाद ऑफ, ऑफ का मतलब होता है का यानी गुणा, लेकिन भाग से पहले हल होता है भाई ये। तो इसको क्या हो जाएगा, इसको हल करेंगे तो ग्यारह गुणा दो बाईस बटा पाँच गुणा तीन पंद्रह, बाईस बटा पंद्रह। आगे संख्या देखो क्या, अब ग्यारह बटा तीन, अब ऑफ के बाद क्या हल होगा, भाग, भाग का साइन बदलेगा गुणा में, अगली संख्या पलट जाएगी। संख्या क्या है आगे बाईस बटा पंद्रह, तो क्या हो जाएगी पंद्रह बटा बाईस माइनस। ठीक है, अब इसको भी हल कर सकते हैं हम, दो से कैंसिल कर दो पाँच बार में, सात बटा पंद्रह, भाग का साइन है बदलेगा गुणा में, संख्या आठ बटा ग्यारह। अब देखो यह भी ग्यारह है, बीच में साइन गुणा का है तो ग्यारह से ग्यारह कैंसिल, फिर दो से एक और दो से पाँच, ऊपर क्या बचा यहाँ पे आठ बटा में तीन गुणा पाँच पंद्रह। ठीक है, आठ बटा पंद्रह बचा यहाँ पे प्लस से आगे। अब देखो तीन से कैंसिल करेंगे पाँच बार में, ठीक है, तीन से पाँच बार में, ग्यारह से दो बार में, तो यहाँ क्या बचा पाँच बटा दो माइनस सात बटा पंद्रह प्लस आठ बटा पंद्रह। एलसीएम लेंगे तो तीस, दो से पंद्रह, पंद्रह गुणा पाँच पचहत्तर माइनस पंद्रह से दो बार में दो गुणा सात चौदह प्लस पंद्रह से दो बार में दो गुणा आठ सोलह। अब देखो चौदह माइनस का है, सोलह प्लस का है, सोलह में से चौदह घटा देंगे प्लस का दो बचेगा और पिचहत्तर भी प्लस का है तो दो और जोड़ देंगे, इसमें क्या हो जाएगा सतहत्तर बटा तीस। ये हमारा आंसर होगा ऑप्शन सी।
क्वेश्चन नंबर थ्री, एक बेलन और एक शंकु की त्रिज्याओं का अनुपात एक अनुपात तीन है और बेलन की ऊंचाई शंकु की तिर्यक ऊंचाई की एक पॉइंट पाँच गुनी है। बेलन और शंकु के वक्र पृष्ठों के क्षेत्रफलों का अनुपात क्या होगा? वे वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल निकालना है, किस किस का, बेलन का और शंकु का। बेलन और शंकु का वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल। बेलन का क्या हो जाता है, टू पाई आर एच और शंकु का पाई आर एल, ये निकालना भाई, ठीक है। देखो पाई से पाई कैंसिल हो जाएगी, ठीक है। टू, बेलन की त्रिज्या कितनी, देखो बेलन और शंकु की त्रिज्या का अनुपात एक अनुपात तीन है, तो बेलन की है त्रिज्या एक, शंकु की है त्रिज्या तीन, ठीक है। फिर ऊंचाई के बारे में क्या बोल रखा है, बेलन की ऊंचाई शंकु की तिर्यक ऊंचाई की एक पॉइंट पाँच गुनी, तिर्यक ऊंचाई यानी स्लांट हाइट, ये एक है तो ये एक पॉइंट पाँच है, तो ये मान ले मान लिया हमने एक, ये हो जाएगी एक पॉइंट पाँच, ये बेलन की हो जाएगी, ये शंकु की, ये शंकु की तिर्यक ऊंचाई है और ये बेलन की ऊंचाई है। दशमलव हटाएंगे तो बटा में दस, ठीक है, ये रेशियो आ जाएगा, दस उस हट जाएगा तो गुणा में हो जाएगा पंद्रह अनुपात दस, पाँच से कैंसिल करेंगे तीन अनुपात दो, ठीक है, यानी ये तीन है और ये दो है। अब इनका रेशियो निकालना है तो निकाल सकते हैं आसानी से। देखो दो से दो कैंसिल हो जाएगा, तीन से तीन कैंसिल हो जाएगा, क्या आया एक अनुपात एक। बेलन और शंकु के वक्र पृष्ठ क्षेत्रों क्षेत्रफलों का अनुपात क्या होगा, एक अनुपात एक, option C. Question number four, मान लीजिए कि y 20 और 36 के बीच की एक पूर्ण संख्या है। यदि y दो विशिष्ट अभाज्य संख्याओं का गुणनफल है तो y के मान की संख्या है। भाई y के कितने मान हो सकते हैं? भाई y है ना 20 और 36 के बीच की एक पूर्ण संख्या है, न तो 20 है न 36 है, 20 से तो ज़्यादा है वो संख्या y का मान, ठीक है, और 36 से कम है, यानी 20 से तो ज़्यादा है और 36 से कम है, ठीक है, एक पूर्ण संख्या है। और क्या बता रखा है, दो विशिष्ट अभाज्य संख्याओं का गुणनफल है। विशिष्ट अभाज्य संख्या, इन दोनों अभाज्य संख्या होनी चाहिए, उनका गुणनफल भी है वो संख्या, ठीक है। अभाज्य कौन सी होती हैं, जो एक और स्वयं के अलावा किसी संख्या से भाग न जाए, या ये भी कह सकते हैं जिसके केवल दो फैक्टर हों। तो देखो ऐसी कौन सी संख्या होगी, सबसे छोटी अभाज्य संख्या दो होती है भाई, नोट कर लेना। एक न तो भाज्य है न ही अभाज्य, सबसे छोटी अभाज्य है दो, इन प्राइम नंबर दो है। तीन, पाँच, सात, ग्यारह, तेरह, सत्रह, उन्नीस, ये हैं प्राइम नंबर। इन दो संख्याओं का गुणनफल है y का मान। देखो क्या हो सकता है भाई, दो तीन से गुणा करेंगे बीस, यानी बीस से तो ज़्यादा होना चाहिए, तो सात से करेंगे चौदह, ग्यारह से करेंगे बाईस, तो दो गुणा ग्यारह हो सकता है, यानी बाईस, यानी बीस से ज़्यादा होना चाहिए, ठीक है। फिर दो का पेयर किसके साथ बनेगा, तेरह, तेरह गुणा दो छब्बीस भी हो सकता है, यानी दोनों अभाज्य संख्याएं होनी चाहिए, उनके फैक्टर भी ये, ठीक है। भाई दोनों का गुणा करते हैं, ये भी दोनों नंबर अभाज्य होने चाहिए। फिर देखो दो की सत्रह से करेंगे चौंतीस, ये भी पैंत छत्तीस से कम है, ठीक है। फिर उन्नीस से करेंगे तो ज़्यादा हो जाएगा, इसका मतलब दो के साथ यही बन सकते हैं। तीन से देखो, फिर पाँच से करेंगे पंद्रह, सात से करेंगे इक्कीस, तो पंद्रह तो कम रहता है, इक्कीस ये हो सकता है। फिर तीन की ग्यारह से करेंगे ग्यारह तीन तैंतीस, ये भी हो सकता है वाई का मान। फिर तीन की तेरह से करेंगे तो उनतालीस, छत्तीस से ज़्यादा हो जाएगा ये, ये नहीं हो सकता। फिर पाँच का देखो, पाँच का सात से गुणा करेंगे पैंतीस, छत्तीस से कम है ये भी। फिर पाँच का आगे करेंगे तो संख्या इससे ज़्यादा होती जाएगी। ऐसे ही सात का करेंगे तो मान छत्तीस से ज़्यादा जाएगा। तो ये वाई के मान ये हो सकते हैं भाई, एक दो तीन चार पाँच और छः। वाई के कितने मान हो सकते हैं, छः। Option C. Question number five, Aruna एक वस्तु को एक निश्चित मूल्य पर बेचती है। यदि वह उसे उसके विक्रय मूल्य के तीन बटा पाँच मूल्य पर बेचती है तो उसे बीस प्रतिशत की हानि होती है। जब वह उसे उसके मूल विक्रय मूल्य के नब्बे प्रतिशत मूल्य पर बेचती है तो उस उसे प्राप्त होने वाला लाभ प्रतिशत कितना होगा। मैं देखो, तीन बटा पाँच मूल्य पर बेचती है, यानी ये विक्रय मूल्य का तीन बटा पाँच दे रखा है क्वेश्चन में, तुलना वाली राशि नीचे, यानी ये एस पी और ये सी पी, तीन बटा पाँच इस मूल्य पर बेचता है तो क्या होता है, हानि होती है बीस प्रतिशत की। तो देखो, तो एस पी क्या हो जाएगा पाँच, सी पी क्या हो जाएगा, इस मूल्य पर बेचता है ना पाँच पर, तो उसे क्या होता है बीस प्रतिशत की हानि होती है। तो कॉस्ट प्राइस यानी कि वैल्यू कितनी हो जाएगी अस्सी प्रतिशत, क्योंकि नुकसान होता है ना बीस प्रतिशत, तो बीस प्रतिशत का मतलब उसका मूल्य हो गया अस्सी प्रतिशत, ठीक है, क्योंकि अपने आप में कॉस्ट प्राइस सौ प्रतिशत होता है। इसका अस्सी प्रतिशत कितना है तीन, अस्सी प्रतिशत का मतलब चार बटा पाँच, और ये किसके बराबर है तीन के।
क्योंकि ये हमने पाँच मान लिया और ये तीन है, किसका कॉस्ट प्राइस का अस्सी प्रतिशत की वैल्यू तीन है ये, क्योंकि बीस प्रतिशत का नुकसान होता है इस पर बेचते हैं तब, ठीक है। तो देखो सीपी क्या हो जाएगा, अब देखो यहाँ से पाँच उस साइड एक गुणा में पाँच गुणा तीन पंद्रह बटा चार, तो कॉस्ट प्राइस है पंद्रह बटा चार, ठीक है, और सेलिंग प्राइस क्या है पाँच। फिर आगे क्या बता रखा है, जब वह उसे उसके मूल विक्रय मूल्य के नब्बे प्रतिशत मूल्य पर बेचती है, मूल विक्रय मूल्य ये है, इसके नब्बे प्रतिशत पर, नब्बे प्रतिशत का मतलब नौ बटा दस पर मूल्य पर बेचती है तो उसे प्राप्त होने वाला लाभ, तो पाँच से कैंसिल कर देंगे दो बार में नौ बटा दो, इस मूल्य पर बेचती है तो लाभ पूछ रखा है। अब देखो इसके बटा में चार है, इसके बटा में दो है, इनका एलसीएम ले लो, चार और दो का एलसीएम हो जाएगा चार, दोनों को चार से गुणा कर दो, दो से कैंसिल करेंगे दो, नौ गुणा दो अट्ठारह, चार से चार कैंसिल कर दो, कितना आ जाएगा पंद्रह। यानी कॉस्ट प्राइस पंद्रह, सेलिंग प्राइस अट्ठारह, कितने का लाभ हुआ तीन का। और लाभ किस पे होता है, कॉस्ट प्राइस पे, प्रतिशत के लिए गुणा में सौ, तीन से पाँच बार में, पाँच से बीस बार में, यानी बीस प्रतिशत का लाभ होगा भाई यदि इसके नब्बे प्रतिशत पे बेचे तो, ठीक है, option C. Question number six, अठारह व्यक्ति प्रतिदिन छः घंटे काम करके एक कार्य को पंद्रह दिनों में पूरा कर सकते हैं। बारह व्यक्ति प्रतिदिन आठ दस घंटे काम करके उसी कार्य को कितने समय में पूरा कर लेंगे, कितने दिन में करेंगे बताना हमें भाई। देखो तो सिंपल है, एम डी एच का formula M one D one H one बराबर M two D two H two. Starting बता रखा अठारह व्यक्ति, एम का मान दे रखा अठारह, फिर डी वन कितने दिनों में, पंद्रह दिनों में, और प्रतिदिन कितना काम घंटे काम करते हैं, छः घंटे बराबर एम टू, इन बारह व्यक्ति प्रतिदिन दस घंटे काम करते हैं, कितने दिनों में, डी टू का मान हमें निकालना है और एच टू का मान है दस, ठीक है, डी टू का मान निकाल दो। देखो छः से दो बार में, ठीक है, पाँच से दो और पाँच से तीन, दो से नौ, नौ गुणा तीन सत्ताईस, इस साइड क्या बच गया दो, डी टू बराबर क्या आ गया सत्ताईस बटा दो, यानी तेरह सही एक बटा दो दिन में कंप्लीट कर देंगे भाई, ठीक है, option A. Question number seven, एक नाव को जलधारा के प्रवाह की विपरीत दिशा में आठ पॉइंट चार किलोमीटर जाने में चौदह मिनट का समय लगता है। यदि नाव की चाल और धारा की चाल के प्रवाह का अनुपात छः अनुपात एक है तो जलधारा के प्रवाह की दिशा में तैंतीस पॉइंट छः किलोमीटर जाने में नाव को कितना समय लगेगा, मिनट में बताना है। वे देखो शांत जल में नाव की चाल मान लेते हैं, शांत जल में चाल, नाव की चाल है एक्स किलोमीटर और धारा की चाल हमने मानी है वाई किलोमीटर पर आवर। ठीक है, अब देखो ये कहाँ जाता है, विपरीत दिशा में, यानी एक्स माइनस वाई जाता है, वही घट जाएगी चाल, शांत जल में से धारा की चाल घट जाती है। ठीक है, इसकी चाल निकाल लेंगे, क्या दे रखी है, 8.4 किलोमीटर जाने में 14 मिनट का समय लेती है। हमारे पास दूरी है और समय भी है तो चाल आ जाएगी। दूरी 8.4, दशमलव हटाएंगे बटा में 10, दूरी बटा समय, समय कितना है 14 मिनट, घंटे में बदलेंगे तो बटा में 60, 60 ऊपर चला जाएगा क्योंकि ये किलोमीटर में है तो समय भी घंटे में लेंगे। ठीक है, 0 से 0, 14 से 6 बार में, यानी चाल आ गई 36 किलोमीटर पर आवर। किसकी चाल है, नाव की चाल है धारा के विपरीत दिशा में, इन एक्स माइनस वाई। लेकिन क्या बता रखा है इसमें, एक्स और वाई का अनुपात दे रखा है। एक्स और वाई क्या है, एक्स है शांत जल में नाव की चाल और वाई है धारा की चाल, इसका अनुपात दे रखा है छः अनुपात एक। ठीक है, छः अनुपात एक। हमें निकालना क्या है, प्रवाह की दिशा में, दिशा में चाल, दिशा में दोनों जुड़ जाती हैं, एक्स प्लस वाई का मान निकालना है। हमारे पास किसका मान है, एक्स माइनस वाई का मान है। यहाँ से एक्स माइनस वाई का मान कितना आएगा अनुपात में, 5। ये भी एक्स माइनस वाई का मान है 36 किलोमीटर प्रति घंटा और अनुपात में वैल्यू 5, यानी 5 अनुपात की वैल्यू कितनी है 36, एक अनुपात की वैल्यू 5 से भाग दे देंगे। ठीक है, हमें चाहिए दोनों का योग एक्स प्लस वाई, तो दिशा में जाएंगे दोनों चाल जुड़ जाती हैं, तो 6 और 1 7, 7 का मान चाहिए, ये आ गई दिशा में चाल। ठीक है, ये चाल आ गई अब किलोमीटर प्रति घंटा में। दूरी कितनी है 33.6 किलोमीटर, दशमलव हटाएंगे तो बटा में 10, ये दूरी है और चाल ये है, हमें समय निकालना है तो दूरी बटा चाल, बटा में करेंगे 36 गुणा में 7 और 5 ही ऊपर चला जाएगा। ठीक है, अब इसको हल कर दो, ये किस में आएगा किलोमीटर प्रति, ये देखो ये किलोमीटर में है, चाल किलोमीटर प्रति घंटा में है, समय किस में आएगा, समय भी घंटे में आएगा, समय किस में बताना है मिनट में, तो पहले ही 60 से गुणा कर लो, अब मिनट में आ जाएगा। इसको हल कर दो। अब देखो 5 से 1, 5 से 2, 12 से 5, 12 से 3 बार में, ये सात से देखो कैंसिल हो जाएगा क्या, सात चौके अट्ठाईस, पाँच सत्तो आठ छप्पन। अब ये छः से तीन गुणा दो छः, छः से ये आठ बार में कैंसिल, आठ गुणा पाँच चालीस मिनट का समय लगेगा भाई। Option C. Question number eight, Rekha अपनी मासिक आय का पिचहत्तर प्रतिशत खर्च कर देती है। यदि उसकी मासिक आय में पंद्रह प्रतिशत की वृद्धि होती है तो वह अभी भी पहले जितना धन राशि ही बचा पाती है, तो उसके खर्च में कितने प्रतिशत की वृद्धि हुई? ये देखो, उसकी आय और खर्च और बचत, भाई खर्च और बचत को जोड़ दें तो किसके बराबर होता है? इनकम के। ठीक है, क्या दे रखा हमने इनकम मान ली सौ रुपये, पिचहत्तर प्रतिशत खर्च करती, इसका पिचहत्तर प्रतिशत निकालेंगे तो पिचहत्तर खर्च कर दिया तो बचाती कितनी है, सौ में से पिचहत्तर घटा दें, पच्चीस रुपये की बचत करती है। ठीक है, फिर बोलता है पंद्रह प्रतिशत की वृद्धि होती है उसकी इनकम में, पंद्रह प्रतिशत बढ़ जाएगी तो यानी एक सौ पंद्रह हो जाएगी इनकम। और फिर क्या बता रखा है, वो पहले जितना धन ही बचा पाती है, पहले जितना बता बचाती थी उतना ही अब बचा पाती है। पहले पच्चीस की बचत करती थी तो अब भी पच्चीस की बचत करती है। टोटल इनकम कितनी उसकी, एक सौ पंद्रह, एक सौ पंद्रह में से उसने पच्चीस बचा लिए तो खर्च कितने कर दिए, एक सौ पंद्रह में से घटा दो पच्चीस, यानी नब्बे रुपये खर्च कर दिए। ठीक है, बोलती है उसके खर्च में कितने प्रतिशत की वृद्धि हुई, तो खर्च पहले कितना था पचहत्तर, अब कितना हो गया नब्बे, कितना बढ़ा है पंद्रह रुपये, किस पे बढ़ा है पिचहत्तर पे, प्रतिशत के लिए गुणा में सौ, पंद्रह से पाँच बार में, पाँच से बीस बार में, यानी बीस प्रतिशत उसका खर्च बढ़ गया। Option B. Question number nine, A और बी की आय का अनुपात चार अनुपात सात है और उनके व्यय का अनुपात एक अनुपात दो है। यदि उनमें से प्रत्येक प्रति माह चार हज़ार आठ सौ रुपये बचाता है तो बी की आय कितनी है? इस क्वेश्चन को सोल्व करके आंसर कमेंट बॉक्स में लिखेंगे। मिलते हैं अगली क्लास में, धन्यवाद।